फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारे सी और सुन्दर सी बेबी बुटीज लेके आई तो इस बेबी बुटीज को बुलने के लिए मैंने यहां पे यह नॉर्मल बेबी वूल ली है और मैंने 10 नम्बर की यहां पे सलाई ली है अगर आप इसको इस नॉर्मल वूल में बुनना चाहते हैं तो आप यहां पे 10 नंबर किसला यूज कीजिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बन कियाएगा तो देखिए बहुत ही सुन्दर डिजाइन में हमने ये बेबी बुटेज बुनी है इसको हमने देखिए यहां से बुनना शुरू किया है और ऐसे बनाते हुए उपर की तरफ यहां आके हमने इसका एड़ किया बहुत ही प्यारा सा बेबी सूज गई है, बेबी बूटेज गई है, बेबी जुराब गई है बहुत ही प्यारा सा ये डिजाइन हमारा बनाह जितना देखने में सुन्दर है, बनाने में उतना ही आसाद है तो चलिए इसको बुनना शुरू करेंगे, ये हमारी 6 महिने से लेके 1 साल के बच्चे के लिए परफेक्ट साइज बनके आएगा, तो चलिए बुनना शुरू करते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आए, डिजाइन पसंद आए, मेरा बताने का तरीका पसंद आए, तो प् ताकि जैसे यहां पे जब हम सिलाई करेंगे तो यह बहुत ही बारीकी से सिल के आ जाएगा अगर डबल धागे से फंदे डालेंगे तो यहां पर किनारी भूत मोटी बन जाएगी जो पहलने में कमफरटेबल नहीं रहेगी तो देखिए ऐसे सिंगल धागा लेंगे और यहां को उंगली पे करेंगे यहां से डालेंगे इस तरह से बनाएंगे दो तीन चार पांच छे इसी तरह से डालती हुए हम यहां पर तीस फंदे डालेंगे फंदे थोड़े से लूज डालेंगे इस तरह से ज्यादा टाइट फंदे नहीं डालेंगे तो देखिए फंदे मैंने डाल लिए है single दागे से यह हमारी right side है first row है यहीं से ही हम के लिए फंद बढ़ाएंगे तो देखिए इस तरह से यह ऐसे हमारा गुलाई में बन जाएगा बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसको बनाएंगे तो देखिए यहां पर जैसे हम एक लःण में बढ़ाएंगे फंदे ऐसे ही फिर आगे बढ़ाएंगे तो यह जो फर्स्ट फंदा है इसको आप बनाएंगे एक फंदा बुनेंगे आप देखिए यहां पर एक फंदा ऐसे धागा घुमा के इस तरह से ऐसे फंदा बढ़ा लेंगे अब यहां पर हम तेरा फंदे पार्टिंग में बुना फिर एक फंदा बढ़ाया फिर आगे तेरा फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, और तेरा तो देखिए अब हमने तेरा फंदे बुन लिए अब यहाँ पर एक फंदा और बढ़ाएंगे इस तरह से तेरा फंदे बुनेंगे अब यहाँ पर दो फंदे बनाएंगे एक और दो दो फंदे बुने फिर यहाँ पर फंदा बढ़ाएंगे अब फिर से तेरा फल्दे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, और तेरे, तेरा फंदे बुनने के बाद फिर से फंदा बढ़ाएंगे और लास्ट का फंदा फिर से बुन लेंगे तो देखिए एक फंदा हमने एक फंदा बुन के स्टार्टिंग में बढ़ाया एक लास्ट में बढ़ाया दो फंदे हमने यहां सेंटर में बढ़ाया तो एक सलाई में हमारे चार फंदे बढ़ गए अब आज यह रोंग साइड में यहां से पूरी सलाई को हम उल्टा उल्ट बनाएंगे यहां पर कोई भी फंदा नहीं बढ़ाएंगे ऐसे ही बुनते हुए पूरी रों को कम्पलिट कर लें तरफ से पूरी सलाई को बुन लिया अब आज यह सीरी तरफ अब देखें फिर से फंदे बढ़ाएंगे तो किस तरह से बढ़ाएंगे यह फर्स्ट फंदा बुनेंगे आप देखिए जो यह बढ़ाया हुआ फंदा है इसको बुन लेंगे आप फिर फंदा बढ़ाएंगे ऐसे आप फिर से तेरा फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, और तेरा फंदे बुने इस फंदे को फिर से यहां पर बढ़ा लेंगे अब देखिए यह बढ़ा हुआ फंदा है इसको बुनेंगे दो फंदे हमारे सेंटर में थे इनको भी बुन लेंगे अब यह हमारा बढ़ा हुआ फंदा है इस फंदे को भी हम बनाएंगे अब फिर से यहां पर फंदा बढ़ा लेंगे फिर तेरा फंदे बुनेंगे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बारे, तेरा तेरा फंदे बुन लिए फिर शे फंदा बढ़ाएंगे अब देखे, यह हमारा बढ़ा हुआ फंदा है, इसको भी बुन लेंगे और लास्ट वाला फंदा भी बुनेंगे तो यह फंदे बढ़ाते हुए, यह सलाई को कम्पलीट कर लिया अब उल्टी तरफ से कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे ऐसे ही पूरी रोकों हम उल्टा उल्टा बुनते हुए कम्पलीट कर लेंगे तो यह रोंग साइड से यानि उल्टी तरफ से पूरी सलाई को बुन लिया अब फिर आज यह सीधी तरफ, फिर से फंदे बढ़ाएंगे तो इस फंदे को बुनेंगे, यह दो फंदे हमने बढ़ा लिया, इनको भी बुन लेंगे अब फिर से फंदा बढ़ाएंगे, ऐसी फिर तेरा फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेरा तेरा फंदे बुन लिया, अब यहाँ पर फंदा फिर से बढ़ाएंगे अब देखें यह दो फंदे हमारे बढ़े हुए हैं एक और दो, यह दो फंदे हमारे सेंटर वाले हैं, इनको भी बुनेंगे अब यह दो फंदे फिर से हमने बढ़ाए थे, इनको भी बुनेंगे अब फिर फंदा हम यहाँ पर बढ़ाएंगे, इस तरह से यह फंदा बढ़ा दिया अब फिर तेरा फंदें फिर से बुनेंगे एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यार है बार है तेरा फंदें बुन लिए फिर फंदा बढ़ाएंगे ऐसे घूम आगे ऐसे फंदा डार लेंगे फंदा बढ़ गया अब दो फंदे गये हैं इनको बुनेंगे और लास्ट का फंदा इैसको वे बुन लेगे तो अब हमारे तीन बार फंदे बढ़ चुके हैं अब फिर से यह पुर्स कुलाइं को रोंग साइड से ऐसे ही उलटा-उलटा बनां के कंप्लीट कर लेंगे इसमें कोई फॉन नहीं बढ़ाएंगे यह रोंग साइड से पूरी स्लाइ को पुण लिए अब फिरा जीए सेड़ी तरफ तीन बार हमने फंदें बढ़ा लिए ये तीन दारी यहां हमारे बने हुई हैं अब की बार एक बार फंदे और बढ़ाएंगे तो ये फंदा है इसको बुनेंगे और ये बढ़ा हुआ फंदा है एक दो तीन तीन फंदे हमारे बढ़े थे अब यहां पर फिर से फंदा बढ़ा लेंगे तो टोटल चार फंदे 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 फंदे बुन लिए फिर से 10 का फंदा बढ़ाएंगे और 3 फंदे हमने यहां पर बढ़ा रखे हैं पहले से तो टोटल यह 4 फंदे यहां पर बन गई अब 2 फंदे यह हमारे सेंटर के थे इनको बुनेंगे अब फिर से 3 फंदे बढ़ाई हुए हैं इनको भी बनाएंगे अब फिर से यहां पर फंदा बढ़ा लेंगे फिर 13 फंदे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, तेरा फंदे बुनने के बाद फंदा बढ़ाएंगे और यह बढ़े हुए फंदे हैं इनको बना लेंगे तो, चार बार हमने फंदे बढ़ा लिये अब रोंग साइट यहां से पूरी सलाई को फिर से उल्टा उल्टा बनाएंगे सीधी तरब से इफंदे बढ़ाएंगे उल्टी तरब से कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे ऐसे ही इसको पूरी सलाई को बुन लेंगे तो उल्टी तरप से पूरी सलाई को बुण लिया अब यहां पर आप द्यान दिजिएगा टोटल हमने स्टार्टिंग में 30 फंदे डाले थे चार सलाईयों में हमारे 16 फंदे बढ़ गई एक सलाईय में हमारे 4 फंदे बढ़ी है एक फंदा यहां पे बढ़ा है एक लास्ट मे बढ़ा है दो फंदे हमारे सेंटर के दोनों तरफ बढ़ते गए हैं तो टोटल 16 फंदे बढ़ गए 30 डाले थे अब हमारे पास यह 46 फंदे यानि 46 है अब कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे अगर आप बढ़ा साइज गुनना चाहते हैं तो आप और फंदे बढ़ा सकते ह यह 6 महीने से 1 साल के बच्चे के लिए तो मैं यह 4 बार ही फंदे बढ़ाऊंगे अब यहां पर हम 2 सलाई ऐसे ही बगएर फंदे बढ़ाई हुए बुनेंगे यहां से भी उल्टी और बैक से भी उल्टी कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे ऐसे ही पूरी रो को उल्टा उल ही होगे मैं कि इसी भी साइज में आप बना सकते हैं थोड़ा साब्सक्तiğ रिच आतर रहता है चोटा साइज मैंने बगैर फंदे बढ़ाये वे बुनली टोटल अब हमारे पास ये 5 लाइने बन गई हैं एक, दो, तीम, चार, पांच अब देखे यहां से हम जो डिजायन हमने ये यहOn पर डिजायन डाला है इस डिजाइन को हम डादेंगे यहां तक हमारा बन गया है अब देखे किस तरह से करेंगे तो यह फर्स्ट फंदा हम सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे दागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे दागा पिछे करेंगे ऐसे ही करते विए एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा पूरी रो को हम इसी तरह से बुन लेंगे तो एक उल्टा एक सीधा बुनते विए पूरी रो को कम्प्लिट कर लिया फंदा है इस सीधे फंदे को सीधा बुन लेंगे दागा अपनी तरफ करेंगे उल्टे को उल्टा बनाएंगे दागा पीछे आप देखे जो ये सीधा फंदा आपको नजर आएगा इसको यहां से न बुनते हुए जो ये निचे होल नजर आएगा एक सलाई निचे इसमें से इसको भूनेंगे ऐसे धागा अपनी तरफ उल्टा फंदा उल्टा बनाएंगे धागा पीछ अपल यह सीधह फंदा है इसको एक शलाई नीचे जो हूल Ł निजर आयेगUh कि इसके अंदर सलाई डालेंगे और इसको सीधा बुन लेंगे जल उपने पिछे फिर से स्थांदल उल्ट एक स्थ निछे से होल में डार लेंगे हैं यह इसी तरह से दोनों तरफ से हैं इसी तरह से बुनी जाएंगे तो इस पूरी स्लाई को ऐसे ही बुनेंगे उल्टे फंदे को उल्टा बनाएंगे सीधे फंदे को एक स्लाई नीचे से खोल नजराएगा इसमें से बुनेंगे तो इसको कम्पलीट करेंगे इसको सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ उल्टा बनाएंगे तो पूरी सलाई को इसी तरह से बुनेंगे अब आज ये सेधी तरफ तो जैसे हमने ये सलाई बुनी है इसी तरह से यहां पर बुनेंगे सीधा फंदा सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ एक फंदा उल् से यहां से बनाएंगे सेम ऐसे ही बुनी जाएंगी दोनों तरब से उल्टे को उल्टा बनाएंगे धागा पीछे जो सीधा फंदा है उसको एक स्लाई नीचे से जो आपको यह होल नजराएगा इसके अंदर से इसको बुनेंगे धागा अपनी तरब फंदा उल्टा तो सेम इसी तरह से जब आप बुनेंगे तो ये डिजाइन ऐसे बनना शुरू हो जाएगा तो ये तीसरी सलाई है टोटल दस सलाई हम यहाँ पर दोनों तरब से इसी तरह से बुनते हुए कम्पलिट कर लेंगे तीसरी सलाई है फिर चोथी सलाई भी ऐसे ही बनाएंगे टोटल दस सलाई आप बुन लेंगे उल्टे को उल्टा सीधे को नीचे वाले होल से बनाएंगे तो दस सलाई बनाके फिर मा आगे आपको दिखाती हूँ आगे कैसे बुनेंगे देखें ये 10 सलाई बना के मैंने सेंटर के पारट को कम्पलिट कर लिया है अब ये 10 सलाई बुनने के बाद ये हमारी राइट साइड है यहां से पूरी सलाई को हम उल्टा उल्टा बनेंगे पूरी सलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे सीधी तरब से उल्टा और बैक साइड से उल्टा ही बुनेंगे तो ये दो सलाई उल्टे उल्टी बुन ली है सीधी तरब से उल्टी बनाई है और बैक साइड से उल्टी ही बुनी है अब हमारे पास यह 46 फंदे हैं इन फंदों को 3 भगों में डिवाइड करेंगे तो starting में यह 20 फंदे हैं 20 फंदे हैं फिर हमने मारकर लगाया है 5 फंदे यह दोनों मारकर के बीच में हैं और 21 फंदे लास्ट में हैं तो देखिया किस तरह से बुनेंगे यहां से अभी यह स्लाइस सीधी बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंद्रे, सोले, सत्रे, अठारे, उन्निस, और बीस, बीस फंदे हमने बुन लिए, अब इस मारकर को इस सलाई पे डाल लेंगे अब देखिए जो यह जो फंदे सेंटर में पाच फंदे हैं, यहां पर दो का एक करेंगे दो का एक किया, एक फंदा कम हुआ, जो बीच का फंदा इसको सिंगल बुनेंगे अब देखिए यह दो फंदे हैं, इस फंदे को लेंगे, ऐसे पल्टेंगे और दो का एक बनाएंगे इस तरह से, अब इस मारकर को वापिस इसी पे लेंगे, अब देखिए यहां पर हमारे बीस फंदे हैं और पांच फंदे हमारे बीच में थे और 21 फंदे यहां थे तो लास्ट में हम यहां पर एक दो का एक कर देंगे यहां पर भी हमारे 20 फंदे बन जाएंगे और यहां पर भी दोनों पारटे बराबर बन जाएंगे तो ये फंदे बना लेंगे लास्ट में एक फंदा कम कर देंगे कहीं पर भी आप यहां पर फंदा कम कर सकते हैं तो दोनों तरफ हुमारे 20-20 फंदे बन जाएंगे अब हम इसकी फंदों की घटाई करेंगे और उपर की तरफ ये बुटेज की सेफ बन के आ जाएगे तो देखें यहां पर अब यहां पर बना देंगे एक फंदा कम कर देंगे इसी तरह से अब हमारे यहां पर भी बीस फंदे हैं और यहां पर भी मारकर से पहले भी 20 फंदे हैं, उल्टी तरफ से पूरी सलाई को उल्टा-उल्टा बनाएंगे, यहां पर कोई फंदा नहीं घटाएंगे, कुछ चेंज करेंगे, ऐसे ही पूरी रो को उल्टा-उल्टा बुन लेंगे, तो बैक साइड से यह पूरी सलाई को उल्टा-उल्टा बुन लिया अब आज ये सेधी तरफ तो देखिए ये इस तरह से बन जाएगा इस बुटीज में देखिए ये पारठ हमारा पलैन वाला बन गया है अब फिर हम ये उल्टी सलाई वाला डिजाइन डाल लेंगे तो अब यहाँ पर जो ये स्टार्टिंग में 20 फंदे हैं इसमें से 19 फंदे हम बुनेगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, 19 फंदे हम बुन लेंगे जैसे इस सलाई में हम बनाएंगे आगे भी हम इसी तरह से इनी सलाईयों को रिपीट करेंगे जैसे इस सलाई में फंदे घटाएंगे ऐसे ही फंदे हम आगे तक घटाते जाएंगे तो यहाँ पर 20 फंदे हैं तो इसमें से हम 19 फंदे बुनेंगे तो निस फंदे ये हमने बुन लिए ये फंदा हमारा बीशमा है इस फंदे को उतारेंगे और इस मारकर को निकाल लेंगे ऐसे आप देखिए ये फंदा वापिस इसी में डाल के ये हमारा बीशमा फंदा है और ये सेंटर वाला है इसका दो का एक बनाएंगे फंदे को पिछे की तरफ करेंगे और दो का एक बनाएंगे बीच वाला फंदा सीधा बनाएंगे सिंगल अब ये सेंटर वाला फंदा है इस मारकर को निकालेंगे ऐसे इसको ऐसे पल्टेंगे और दो का एक बैग से बना लेंगे इस तरह से अब फिर आगे के फंदे धागा अपनी तरफ करते विए अब ये 19 फंदे हैं आगे हमारे पास इनको उल्टा ही बुन लेंगे पूरी सलाई को उल्टा बुनेंगे फिर से बैग में फिर से उल्टा बुनते हुए कंपिलीट की तरफ से पूरी सलाई को उल्टा बुन लिए अब आज ये सीधी तरफ अब देखें जैसे यहां पर प्लेन बुना है अब फिर से प्लेन पारट बुनेंगे तो अब यहां पर हम अठारा फंदे बनाएंगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, आठारे, चोदे, पंद्रे, सोले, सत्रे, अठारे, यह उनीसमा फंदा और यह सेंटर वाला फंदा इसका दो का एक बनाएंगे यह अलग से आपको नजराने लग जाएगा इसको थोड़ा सा टाइट रखेंगे सेंटर का सिंगल बनाएंगे इस फंडे को लेंगे ऐसे पलटेंगे और दो का एक बनाएंगे बैसे आप फिर आगे के फंडे सीधी बनाएंगे तो जैसे मैंने इन शलाईयों में फंडे घटाई आप की बार सीधी सलाई बुनते हुए फंदा घटाया फिर पूरी सलाई उल्टे बनाएंगे फिर आएंगे फिर ये उल्टी सलाई का डिजाइन फिर डालेंगे अब 18 फंदे बुनके दो काई किया है अगली सलाई में 17 बुनके फिर 16 बुनके ऐसे ही बुनते में देखिए ये हमारे 1,2,3,4,5,5 डिजाइन उल्ट के डले है इतना पारट बुनके फिर हम आगे आपको बताएंगे इसको आगे किस तरह से बुनेंगे तो दिखें फंदे घटाने के बाद इतने पारट को हमने कम्प्लेट कर लिया है तो डिजाइन के अगर काउंट करें डिजाइन को तो पलैन वाले पारट है एक दो तेन चा है अब हम इसका ऊपर बोर्डर बनाएंगे तो देखिए फंदे काउंट करें तो हमारे पास अब कितनी हैं दो चार छे आठ दस बार है चोद है 16 अठार है 20 22 24 26 और 27 27 फंदे अब हमारे पास टोटल बचे हैं अब यहां पर हम उल्टे उल्टे स्लाइब उनते हुए इसका उनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनेंगे सेधी तरफ से उल्टी स्लाई और उल्टी तरफ से उल्टी स्लाई यह बुनेंगे तो देखिए जैसे यह बोर्डर हमने यहां पर बनाया हुआ है इसी तरह से आप यहां पर बोर्डर बना लेंगे आठ स्लाईयों का बोर्डर ह है नोमी सलाई में हम इन फंदों को सभी फंदों को बाइंट ओफ करेंगे और बहुत ही प्यारी सी हमारी ये बेवी बूटीज बेवी सूज कई ये बहुत ही प्यारा साधी जाहिए बनके आ जाएगा तो इस आठ सलाईों का बोर्डर बना लीजिएगा यह आप और भी लैंथ इसकी बोर्डर की लैंथ बनाना चाहते हैं और ज्यादा तो आप और ज्यादा सलाई बना सकते हैं यहां पर उल्टे उल्टे फंदों का बोर्डर बनाऊंगी आप इसमें उल्टे का बनाना चाहते हैं तो आप उल्टे उल्टे का बना सकते हैं और एक उल्टा एक स सिधे का बोर्डर भी आप यहां पे बना सकते हैं तो यह दोनों तरफ से उल्टा-उल्टा बुनते हुए मैं यहां पे आठ सलाईयां बुल लेते हुए फिर आगे दिखाते हैं यह बोर्डर बनाके कम्पलीट कर लिया है चार लाइने हमारी सीधी तरफ से आई हैं और तीन आईने हमारी उल्टी तरफ से आई हैं तो टोटल साथ सलाई हमने बुल ली है अब आठमी सलाई उल्टी तरफ से हैं तो यहां से इन फंदों को हम बाइंड ओफ करेंगे यानि बंद करेंगे दो फंदे लेंगे दो का एक करेंगे इस फंदे को लूज रखेंगे ज्यादा टाइट नहीं करेंगे, दो का एक करेंगे, फिर इस फंदे को वापिस इसी नीडल पे लेंगे, और आगे से एक फंदा लेके दो का एक करेंगे, तो इसी तरह से इन सभी फंदों को हम बंद कर लेंगे, टाइट नहीं करेंगे, अगर इस फंदे को हम टाइट करेंगे, तो ओ अगे को थोड़ा सा लंबा काटेंगे और इस फंदे के अंदर से सुवी में डालके ऐसे निकाल लेंगे और इसकी नोट लगा लेंगे तो यह इस तरह से हमारी बन के तैयार हो जाएगी अब हम इसकी सिलाई करेंगे तो इसकी सिलाई हम सीधी तरफ से ही करेंगे इसको ऐसे सीधा ही रखेंगे सीधा रखेंगे और फिर इसकी देखें इस तरह से सिलाई करेंगे बहुत ही फिनिसिंग के साथ बारिक बारिक टांके लगाते हुए इसकी सिलाई करेंगे सबसे पहले हम यहां से सुन डालेंगे और एक नोट लगा के इसको यहां पे पका कर लेंगे अब देखिए इस लाइन के अंदर लाइन को मिलाएंगे और फिर इसके शिलाई करेंगे यह इस फंदे में से निकालेंगे इस तरह से फिर इस रो में से निकाल लेंगे फिर इसके अंदर से निकाल लेंगे फिर इस फंदे में से निकाल लेंगे ऐसे ही दोनों तरफ से इसके बारिक बारिक टांके लगाते हुए लाइन के अंदर लाइन, डिजाइन के अंदर डिजाइन मिलाते हुए और बहुत ही फिनिसिंग के साथ इसकी सिलाई हम करेंगे इसका पता भी निचे लेगा कि इसकी सिलाई कहां से की हुई है बहुत ही finishing के साथ इस तार इसे यहां से ऐसे चिलाई करेंगे फिर यहां नीचे की तरफ से पिर मांद को दिखाते हैं इसकी final look किस तरह से बन की आएगे डिजाईन के अंदर बिल्कुल डिजाईन को मिलाते हुए इसकी सिलाई करेंगे तो देखें बनने के बाद हमारी बूटीज की फाइनल लुक इस तरह से बन के आई है, बहुत ही प्यारे सी बेबी बूटीज बनी है, सुज गई है, चोक्स कई है, जुराब कई है, जितनी देखने में सुंदर है, बनाने में उतने ही आसान है, अगर आपको ये बेबी फ्रेंट्स ग्रूप में सेर कीजिये, चैनल पे अगर आप नई है, तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, और बेल आइकन को प्रेस कीजिये, और कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको हमारी ये बेबी बूटीज कैसी लगी और मेरा बताने का तरीका को कैसा लगा है, ठ Thank you.